प्रेजिए क्रोमोजों में तो नहीं को अपर इस वीडियो के अंदे डिसके बारे में इन सबीपॉइंटों के उपर हम इस वीडियो के अंदे डिसकर्स करेंगे और यह अपर्ष अब कर दो आई लिए वीडियो तिल इन आए अपर दो मुखें अपर आपके अविडियो के अध्यूस्टे केंगे पफिलके काम समझ लें, लेम्प ब्रेश क्रोमिजोमस्व है। ध्याकटों लेंक hazard तो इनका इन लब्डवर लक्टोम हम नेंगे प्रक्रिश्टार में हूं जैसा गच्रया है रही है जी जिसके अदर या राश्मी और टेsaf नाम इसलिए रख़ा लेम ब्रेश क्यों रखा है यह इस तरह से डीने के अंदर इस तरह से प्रजंड कि ब्रश के फोर्म में कि इस तरह से फ्रेजंट होंगे रिज्ञ के दाते होते ना लब्रेश के उसी तरह फॉर्म में परेजंट होते हैं कि किसा होता है इसकी वज़े से इनका नाम रखा है है लैंप ब्रश कोई और रीजन नहीं है लेंप ब्रश इनके अक्रेंज की वज़े से इनका नाम लांब बर्श रखा गया रहे हैं अंधर सिंगल ओसरे बिले पिरेजमाइड के होते हैं इस पेशलाइजलु और जाइडिट पूषू होता हैं मतलब normal chromosome से निका size काफी बढ़ा होता है और इनके अंदर single double lobes के अंदर chromosome present होते हैं आप देखते हैं कैसे present होता है यह एक common DNA का strand है whenever the general structure of lembrus chromosome एक DNA का strand सभी ने पढ़ा हुआ है सभी जानते हैं कि अब लेंब्रेस्ट क्रोमोजोम होगा कैसे देखिए अब आए इस तरह कि जो लोब्स दिख रहे हैं आपको रेड़ कर लोप जो में बना रहा हूं यह क्रोमोजोम के दो लोब्स है क्रों काम यह अक्सराग है यहां इसको अैंसको होता है इस तरह कली इस पूरे लोग का बढ़ता रहेंगा है तो और यहां से यहां तक तरे को ब्रशूं बोला यह लेंप का आखार बना रहे हैं पहले बात तो दूसरी चीज की ब्रश का शेप हो गया विए ब्रिसल की तरह एक्ट कर रहे हैं इसलिए इसका नाम लेंप प्रशर है इस पेशलाइज क्रोमोजोम होता है क्योंकि कुछ इसका प्रोमोजोम वैसे भी क्रोमोजोम होगा तो इसका जो में रहें करता है Massachusetts का वर्क करता है बहुत ईजी कर पाएंगे इतने सारे chromosome होंगे तो transcription, translation का process बहुत easily कर पाएंगे इसलिए mRNA का synthesis बहुत आसानी से हो जाता है यहांपर इसकी वज़े से यह lembrush chromosome से present होते हैं इनकी ज्यादा खास properties ही नहीं है, ज्यादा कुछ study नहीं हुए है लेकिन कुछ species में पाया जाते हैं, that's why we are studying them now so I hope कि आपको यह topic समझ आया होगा, आपको इसका structure समझ आया होगा, इसका क्या काम है वो समझ आया होगा और अगर आपको कोई भी इसमें doubt या सवाल है तो आप मुझसे comment box में पूछ सकते हैं और अगर आपको यह video किसी भी तरह helpful लगा हो तो please video को like कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, साथ ही चैनल को subscribe कर लिजिए for more interesting videos such like that thank you so much for watching